हेलो स्टूडेंट, मैं पवन भमोरिया उड़ान डिजिटल के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत करता हूँ। आज हम चैप्टर छः फिजिक्स का विद्युत चुंबकीय प्रेरण के ऑब्जेक्टिव डिस्कस करेंगे। इसका भी वेटेज अच्छा है, तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन है हमारे पास, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है, चूज द करेक्ट ऑप्शन, सही विकल्प चुनकर लिखिए। पहला क्वेश्चन है, चुंबकीय फ्लक्स का एसआई मात्रक क्या है? फ्लक्स जो होता है वो फाई होता है और फाई का जो यूनिट है वो आपसे पूछा है। Weber, Gauss, R S Tesla. Flux का एसआई यूनिट जो है वह वेबर होता है, W E B E R, weber. तो आंसर होगा वेबर। सेकंड क्वेश्चन लेते हैं, किसी कॉइल से संबद्ध चुंबकीय फ्लक्स बदला जा सकता है, तो फ्लक्स में चेंज कैसे किया जा सकता है? फर्स्ट है placing a coil in a changing magnetic field, कुंडली को परिवर्तित चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाए। तो अगर फ्लक्स चेंज हो रहा है तो जरूरी बात है कि फ्लक्स चुंबकीय क्षेत्र सॉरी चेंज हो रहा है, मैग्नेटिक फील्ड चेंज हो रहा है, मतलब फ्लक्स जनरेट होगा। कुंडली को एक समान चुंबकीय क्षेत्र में रोटेट किया जाए, घुमाया जाए तो भी फ्लक्स जनरेट होगा। एक समान चुंबकीय क्षेत्र में कुंडली का क्षेत्रफल बदला जाए तो एरिया जो है वो चेंज करेंगे अगर, तो भी फ्लक्स जनरेट होगा। तो यहाँ पर हमारा आंसर है उपरोक्त सभी विधियों के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, थर्ड है, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात की जाती है, तो कौन से लॉ से डायरेक्शन ऑफ इंड्यूस्ड करंट हम डिटरमाइन कर सकते हैं? तो इसका आंसर लेंज का लॉ है। लेंज के लॉ के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, इंड्यूस्ड करंट की डायरेक्शन फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबकीय प्रेरण की घटना में ऊर्जा परिवर्तित होती है, तो एनर्जी का चेंज कैसे होगा बेटा? आप जानते हैं हम क्या करते हैं, कॉइल के पास कोई वर्क डन करते हैं। वर्क डन मतलब मैकेनिकल एनर्जी होती है और उसके थ्रू क्या होता है, कॉइल में इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है। तो मैकेनिकल एनर्जी कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी में, यांत्रिक ऊर्जा को हम कन्वर्ट करते हैं विद्युत ऊर्जा में। तो आंसर बी जो है mechanical energy converted into electrical energy, यांत्रिक ऊर्जा जो है वो विद्युत ऊर्जा में बदलती है। राइट आंसर होगा। Mechanical energy into thermal energy, किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व निर्भर करता है। ये जो पॉइंट है ऊपर फिफ्थ के ऊपर, वो नेक्स्ट जो लास्ट क्वेश्चन है उसका आ गया है। तो फिफ्थ क्वेश्चन ये है, किसी कुंडली का स्वप्रेरकत्व निर्भर करता है। Self induction of a coil does not depend upon, निर्भर नहीं करता, सॉरी, तो किस पर डिपेंड नहीं करता। तो अगर आपको ऑप्शन देखे, रेडियस पर, त्रिज्या पर, तो त्रिज्या पर तो डिपेंड करता है। नंबर ऑफ टर्न्स पर, फेरों की संख्या पर भी डिपेंड करता है। लेंथ पर, कॉइल की लेंथ पर डिपेंड करता है, और प्रवाही धारा पर, करंट पर। तो स्वप्रेरकत्व एल जो होता है सेल्फ इंडक्शन, वो होता है फाइव बाय आई, और इस फाइव में आई आता है, आई से आई कैंसिल हो जाता है, तो L does not depend upon I. तो याद रखेंगे कि एल जो है वो आई पर डिपेंड नहीं करता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये, एल जो है आई पर डिपेंड नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो कुंडलियों के मध्य नर्म लोहे की क्रोड प्रयुक्त करने से जो म्यूचुअल इंडक्शन है उनका क्या होगा? तो अगर हम क्या करें, सॉफ्ट आयरन यूज करें टू कॉइल्स के बीच में, तो म्यूचुअल इंडक्शन पर क्या इफेक्ट होगा? तो हमने पढ़ा है जो म्यूचुअल इंडक्शन एम होता है उसको इंक्रीज करने के लिए हम क्या करते हैं, सॉफ्ट आयरन यूज करते हैं क्रोड के बीच में, उसको प्लेस करते हैं। तो यहाँ पर आंसर है बढ़ता है, इंक्रीज होता है। लेंज का नियम आधारित है, बेटा ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 223 में आएगा, लिख लीजिए अपनी कॉपी में। क्या है लेंज का नियम किस पर डिपेंड करता है? तो ये है law of conservation of energy, ऊर्जा के संरक्षण पर निर्भर करता है। आंसर ए है। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, विद्युत चुंबकीय प्रेरण में प्रेरित विद्युत वाहक बल निम्न में से स्वतंत्र होता है। The induced electric carrier in ELECTRO-MAGNETIC INDUCTION is independent of the following. तो किससे इंडिपेंडेंस होता है? ठीक है, तो ई जो है इंड्यूस्ड ईएमएफ ई, तो E is equal to Faraday second law होता है, minus d phi by d t, तो फ्लक्स चेंज के तो इक्वल होता है वो, टाइम भी आ रहा है, नंबर ऑफ टर्न्स आएँगे फाई में, तो ये फ्लक्स पर डिपेंड करता है, टाइम पर करता है, नंबर ऑफ राउंड्स पर, टर्न्स पर करता है, लेकिन डिपेंड किस पर नहीं करता, आर पर, रेजिस्टेंस यहाँ कहीं नहीं आता, तो कॉइल रेजिस्टेंस जो है उस पर ई जो है इंड्यूस्ड ईएमएफ डिपेंड नहीं करता। आंसर डी होगा। ट्रांसफार्मर किस सिद्धांत पर काम करता है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 223 में आ सकता है ये। तो क्वेश्चन क्या है, on which principle is the transfer depend. तो ट्रांसफार्मर डिपेंड, ट्रांसफार्मर डिपेंड करता है म्यूचुअल इंडक्शन पर। टू कॉइल होती है, फर्स्ट प्राइमरी और सेकंड सेकेंडरी होती है। प्राइमरी में हम फ्लक्स में चेंज करते हैं, जिससे सेकेंडरी में इंड्यूस्ड ईएमएफ जनरेट होता है, इंड्यूस करंट जनरेट होता है। तो यहाँ पर म्यूचुअल इंडक्शन आंसर है। नेक्स्ट है फिल इन द ब्लैंक्स। तो फिल इन द ब्लैंक्स पहला क्वेश्चन देखते हैं हम। विद्युत चुंबकीय प्रेरण की खोज किसने की? ELECTRO-MAGNETIC INDUCTION was discovered by, आप जानते हैं एक फेमस साइंटिस्ट थे फैराडे। तो फैराडे जो है इन्होंने इंडक्शन के लिए लॉ भी दिए, फर्स्ट एंड सेकंड लॉ। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फैराडेस लॉ। नेक्स्ट है विद्युत चुम-, <clears throat> विद्युत वाहक बल का मान डैश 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 में परिवर्तन की दर के समानुपाती होता है। The value of induced electromotive force EMF is directly proportional to d phi by dt, change in flux.
तो फ्लक्स में परिवर्तन, तो यहाँ पर लिखा है फ्लक्स में परिवर्तन, तो ये <clears throat> proportional to the rate of change in, in तो क्या आएगा? फ्लक्स। तो याद रखेंगे फ्लक्स जो है उस फ्लक्स में परिवर्तन की दर के क्या होता है? समानुपाती होता है। क्वेश्चन है नेक्स्ट, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम से निकाली जाती। तो कौन से हाथ के नियम से निकाली जाती है? क्वेश्चन है the direction of the induced electric current is given by Fleming's right hand rule. तो यहाँ पर आएगा राइट हैंड और यहाँ पर आएगा दाएँ हाथ के नियम से। तो दाएँ हाथ के नियम से निकाली जाती है। राइट हैंड रूल से हम करंट की डायरेक्शन फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेंज का नियम खालिस्तान की दिशा ज्ञात की जा सकती है। According to Lenz rule the direction of dash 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 can be determined. तो लेंज <clears throat> जो लॉ है उसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं? इंड्यूस्ड करंट जो है, induced current, current C U double R E N T, induced current प्रेरित धारा की दिशा ज्ञात कर सकते। तो प्रेरित धारा, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा लेंज लॉ से फाइंड कर सकते, ज्ञात कर सकते। स्वप्रेरकत्व का ऐसा ही मात्रक, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन। स्वप्रेरकत्व, म्यूचुअल इंडक्शन, सेल्फ इंडक्शन दोनों के एसआई यूनिट एक ही होती है, हेनरी। याद रखेंगे। तो हेनरी जो है वो अन्योन्य प्रेरण और स्वप्रेरण की इकाई होती है। और इसका अगर डायमेंशन फार्मूला आए तो वो भी याद रखना है आपको, M one L two T minus two A minus two. Next है समतल वृत्ताकार कुंडली का स्वप्रेरकत्व कुंडली की त्रिज्या के क्या होता है। The self inductance of a flat circular coil is dash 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 of the radius of the coil. तो एल की बात की है, एल जो है वो आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। एल जो है सेल्फ इंडक्शन स्वप्रेरकत्व जो है वो कुंडली की त्रिज्या के सीधे समानुपाती होता है बेटा। तो हम एल प्रोपोर्शनल टू आर मतलब directly proportional to the radius of the coil होगा। समतल वृत्ताकार कुंडली का स्वप्रेरकत्व फेरों की संख्या की क्या होता है, तो फेरों की संख्या पर कैसे डिपेंड करता है, ये जो हमारा सेल्फ इंडक्शन है। सेल्फ इंडक्शन जो एल है वो एन स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, एन स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। तो नंबर ऑफ टर्न्स जो है उसके स्क्वायर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है। नेक्स्ट है फ्लक्स का एसआई यूनिट, फ्लक्स फाई होता है, फ्लक्स का एसआई यूनिट क्या होता है, वेबर। याद रखेंगे वेबर होता है।
इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट थर्ड है, answer in one word और वन सेंटेंस, एक शब्द में उत्तर दीजिए। पहला क्वेश्चन लेते हैं, फ्लक्स का मात्रक, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थर्ड टाइम आया है क्वेश्चन। फ्लक्स का यूनिट, तो फ्लक्स का यूनिट क्या होगा? वेबर। तो वेबर जो है वो फ्लक्स का यूनिट होता है, सॉरी वेबर। नेक्स्ट, किसी बंद परिपथ में प्रेरित धारा कब प्रवाहित होगी? तो करंट इंड्यूस्ड कब होगा, फ्लो कब होगा अगर सर्किट क्लोज है? तो आप जानते हैं कि फैराडेज लॉ कहता है कि अगर आप चेंज इन फ्लक्स करते हैं, फ्लक्स में चेंज करते हैं, तो कॉइल जो है उस क्लोज्ड सर्किट में करंट फ्लो होगा, इंड्यूस्ड होगा करंट। तो इसके लिए आएगा कि चेंज इन फ्लक्स, अगर फ्लक्स में चेंज हो, चेंज इन फ्लक्स, जब जब फ्लक्स में परिवर्तन होगा तब तब होगा, तब तब क्या होगा, प्रेरित विद्युत धारा बहेगी। लेंज का नियम किस संरक्षण पर आधारित है, इसको भी रट लीजिए, आने वाला क्वेश्चन है, आईएमपी है, या तो मैच द कॉलम में आएगा, कहीं ना कहीं तो आएगा। तो लेंज का नियम जो है एनर्जी कंजर्वेशन, एनर्जी के कंजर्वेशन पर डिपेंड करता है। एनर्जी कंजर्वेशन ऊर्जा के संरक्षण सिद्धांत पर आधारित है, ऊर्जा के संरक्षण सिद्धांत पर आधारित होता है हमारा लेंज का नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वप्रेरकत्व का मात्रक। तो अभी मैंने बताया था म्यूचुअल इंडक्शन, सेल्फ इंडक्शन, दोनों की यूनिट की बात करें तो हेनरी होता है, हेनरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, एल लंबाई का एक सीधा चालक है और लेंथ है एल, एक समान वी वेग से चुंबकीय क्षेत्र बी, बी में लंबवत गति करता है। तो हमारे पास एक यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड है बी जिसकी स्ट्रेंथ है, और उसमें वी वेलोसिटी से परपेंडिकुलर क्या कर रहा है, वो मूव कर रहा है, परपेंडिकुलर मूव कर रहा है, इसलिए साइन जो 90 है उसकी वैल्यू 1 हो जाएगी। आपसे पूछा ईएमएफ कितना जनरेट होगा, तो E is equal to B into L into V, ये होगा उसका answer, E is equal to B L V। Next है, एक हेनरी और माइक्रो हेनरी में क्या रिलेशन होता है। Henry 1 henry is equal to ten to the power six micro henry mu H.
प्रत्यावर्ती धारा जनरेटर का क्या सिद्धांत है? तो किस सिद्धांत पर वर्क करता है? तो ये वर्क करता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर, इंडक्शन पर, ELECTRO-MAGNETIC INDUCTION, विद्युत चुंबकीय प्रेरण ELECTRO-MAGNETIC INDUCTION पर ये जो जनरेटर होता है अल्टरनेटिंग करंट का, वो डिपेंड करता है। नेक्स्ट है, किसी कुंडली में संग्रहित ऊर्जा का क्या रूप होता है? What is the form of energy store in a coil? Coil में जो एनर्जी होती है वो मैग्नेटिक एनर्जी के फॉर्म में होती है और उसका फार्मूला अगर आपको याद हो, पिछले साल इस पर क्वेश्चन आया था, one by two L I square होता है। मैग्नेटिक एनर्जी का ये फार्मूला होता है, ये कॉइल में मैग्नेटिक एनर्जी के फॉर्म में एनर्जी स्टोर होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेरित विद्युत वाहक बल की दिशा किस नियम से ज्ञात की जाती है? तो बताया था अभी हमने, लेंज लॉ। तो लेंज जो है उस लेंज लॉ से, लेंज के नियम से हम क्या कर सकते हैं, करंट जो है इंड्यूस्ड करंट उसकी डायरेक्शन फाइंड कर सकते हैं। नेक्स्ट है मैच द कॉलम, सही जोड़ी बनाइए। तो मैच करते हैं जोड़ी, जो हमको पहले जोड़ी मिल जाए वो हम राइट करेंगे। फ्लक्स, फ्लक्स कहीं वेबर मिले, वेबर तो है नहीं। स्वप्रेरण, सेल्फ मोटिवेशन कहीं मिले हमको। थर्ड है फ्लक्स, चुंबकीय क्षेत्र, प्रेरित विद्युत वाहक बल और स्थितिज ऊर्जा। फिफ्थ जो है उसका तो हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा है। तो स्थितिज ऊर्जा के लिए हम लिख सकते हैं कि कोई भी एनर्जी हो उसकी जो यूनिट होती है वो क्या होती है, जूल होती है। तो फिफ्थ का तो हो जाएगा जूल। फ्लक्स की बात करें तो फ्लक्स जो है उसका यूनिट हमको पता नहीं है कि क्या होगा, तो हम देखते हैं क्या होगा। स्वप्रेरकत्व, चलिए flux phi is equal to क्या होगा, तो इसमें से अगर हम देखें तो newton into metre per ampere जो है वो यूनिट होती है फ्लक्स की, newton into metre per ampere. स्वप्रेरकत्व, प्रेरकत्व क्या होता है भाई, एल होता है, एल इज इक्वल टू होता है फाई बाय आई, तो कहीं फाई बाय आई मिले हमको, वेबर पर एम्पियर मिल रहा है, तो ये हो जाएगा स्वप्रेरकत्व सेकंड का। चुंबकीय क्षेत्र मैग्नेटिक फील्ड फाई बराबर हमने पढ़ा था कल, वेबर पर मीटर स्क्वायर, तो ये होगा। प्रेरित विद्युत वाहक बल E is equal to होता है D phi by D T, induced E M F, तो flux weber by time second, तो वेबर पर सेकंड ये हो जाएगा फोर।
तो इस टाइप से हम मैच द कॉलम इजी मिला सकते हैं। जो पहले आपको आता है उसको पहले सॉल्व कीजिए, उससे हमारा काम आधा आसान हो जाएगा। उसके बाद आप ट्राई कीजिए कि क्या और हम सॉल्व कर सकते हैं शॉर्ट में। अगर वो हो गया शॉर्ट में तो हम बाकी सब सॉल्व कर सकते हैं। मैच द कॉलम काफ़ी आसान होता है। आपके पास जो मैच द कॉलम आता है उसमें आप चैप्टर लिखिए पहले, कौन से चैप्टर का है ये, चैप्टर से ही हम क्या कर सकते हैं, मैच कर सकते हैं। अगर नहीं आता है, अगर आपको आता है तो, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। जैसे फ्लक्स है तो फ्लक्स हमने देखा न्यूटन इंटू मीटर पर एम्पियर होता है। स्वप्रेरकत्व, सेल्फ मोटिवेशन, सेल्फ मोटिवेशन जो है उसके लिए अगर हम बात करें तो हम क्या बोल रहे हैं कि हमारा L is equal to phi by I होगा, तो phi by I, phi weber और आई मतलब एम्पियर। थर्ड है मैग्नेटिक फील्ड, तो मैग्नेटिक फील्ड की यूनिट हम दो तीन दिन पहले भी पढ़ चुके हैं। क्या पढ़ चुके हैं? Phi is equal to B A होता है और phi by A is equal to B होता है। तो यहाँ से वेबर पर मीटर स्क्वायर ये हो गई third. Fourth induce E M F, E M F Faraday second law है, E is equal to d phi by D T minus भी आता है, तो d phi by D T ये रहा, फोर हो गया। फिफ्थ स्थितिज ऊर्जा पोटेंशियल एनर्जी यूनिट होती है जूल। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्लक्स, फ्लक्स, उसके बाद मैग्नेटिक फील्ड, उसके बाद सेल्फ इंडक्शन कोएफिशिएंट, प्रेरित विद्युत वाहक बल और लंबी परिनालिका का स्वप्रेरकत्व। तो इतने फाइव है हमारे पास। फ्लक्स की यूनिट फाइंड कर सकते हैं मैग्नेटिक फील्ड की, तो मैग्नेटिक फील्ड जो है उसकी अगर हम बात करें, फ्लक्स की बात करते हैं पहले, सेल्फ, सेल्फ इंडक्शन कोएफिशिएंट जो एल है उसकी यूनिट तो ये होती है, थर्ड मतलब डायमेंशन फार्मूला ये होता है। प्रेरित विद्युत वाहक बल ये जो फोर्थ है इसका ये दिख रहा है Faraday second law d phi by D T. ये जो लंबी परिनालिका है self induction of a long solenoid, इसका ये फिफ्थ होगा, म्यू जीरो आना चाहिए, जीरो दिख नहीं रहा है, mu zero N square A by L. अब हमारे पास फ्लक्स फाई है, मतलब मैग्नेटिक फील्ड है और फ्लक्स है, तो दोनों की हम इजीली फाइंड कर सकते हैं यूनिट, अगर हमको सॉरी डायमेंशन फार्मूला अगर नहीं भी पता है तो कैसे फाइंड करें, तो मैंने आपको बताया था F is equal to B I L या F by I into L is equal to B. चलिए एफ की यूनिट क्या होती है, एम वन मतलब dimension formula M one L one, M one L one T minus two, I और एल है तो यहाँ पर एल आ जाएगा और ए आ जाएगा, ये इससे कैंसिल हो जाएगा, तो M one L zero T minus two A minus one, M one L zero T minus two A minus one, ये किसका हो जाएगा, फील्ड का, तो यहाँ पर आ जाएगा टू।
चलिए, अगर हमको फील्ड का पता चल गया, बी के डायमेंशन फार्मूला पता चल गया, तो B into A is equal to होता है फाई। फाई का चाहिए तो बी जो है उसकी इसमें ए से मल्टीप्लाई कर देंगे तो एल आ जाएगा। तो इसमें अगर एल की पावर टू आ जाएगा तो ये हमको किसका मिल जाएगा, फ्लक्स का, तो यह हो जाएगा वन। तो फ्लक्स का हो जाएगा M one L two T minus two A minus one. Field का हो जाएगा M one L zero T minus two A minus two. Coefficient का हो जाएगा M one L two T minus two A minus two. ये तो याद ही रखना है, ये बेटा एल का भी होगा, ये एम का भी होगा, ठीक है, एल और एम दोनों का होगा, सेल्फ और ऑटो इंडक्शन दोनों का होगा, सेल्फ एंड म्यूचुअल इंडक्शन दोनों का होगा, सॉरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये लास्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है, आपको सॉल्व करना है। ई जो है वो किसके इक्वल होगा, एम जो है वो किसके इक्वल होगा, फाई जो है वो किसके इक्वल होगा, तो इज इक्वल टू होता है D phi by D T. Phi की वैल्यू यहाँ पुट कर दी है। धारावी परिनालिका के केंद्र पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, तो ये होती है फर्स्ट। सेकंड है धारावाही कुंडली के एक सिरे पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। फर्स्ट था magnetic field intensity at the centre of the current carrying solenoid, तो म्यू जीरो एन आई होता है सोलेनाइड के लिए। सेकंड है magnetic field intensity at one end of the current carrying solenoid, तो ये म्यू जीरो एन आएगा यहाँ, एन आई बाय टू होगा, तो ये हो जाएगा सेकंड हमारा। ई जो है वो minus M D I by D T के इक्वल होता है, तो ये हो जाएगा थर्ड। और फाई जो है वो एम इंटू आई के इक्वल होता है, तो ये हो जाएगा फोर्थ। तो इस टाइप से हम मैच करेंगे। Thank you. ये जो हमारा सेशन है ये काफ़ी इंटरेस्टिंग भी है और इसमें से मैं मानता हूँ कि दो से तीन क्वेश्चन आपकी एग्जाम में मिलेंगे आपको। तो आप इसको अच्छे से पढ़िए, एक बार दो बार देखिए इसको और हमें बताइए अगर कोई डाउट है तो, ठीक है। और अगर आपको फिर से मैं बोल रहा हूँ कोई क्वेश्चन आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं समझ में आ रहा, आप क्वेश्चन डालिए मुझे कमेंट में, हम उसका सॉल्यूशन लेके हाजिर होंगे। Thank you.